Hey what's up guys welcome to my channel and I am back with a new video.
दोस्तों, आप लोग अगर सैमसंग की स्मार्टफोन पसंद करते हो और सैमसंग का मिड रेंज सेगमेंट पे कोई अच्छा स्मार्टफोन लेना चाहते हो तो आप लोगों को ये स्मार्टफोन के लिए वेट करना तो बनता है। सैमसंग उसकी मिड रेंज सेगमेंट पे पी सीरीज में P5 नाम का एक स्मार्टफोन को लॉन्च करने जा रहे हैं, जो काफ़ी कमाल का स्मार्टफोन होगा और यहाँ पे प्रो वर्जन और अल्ट्रा मॉडल भी देखने को मिलेगा। लेकिन आज की वीडियो पे हम सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे जो ये स्मार्टफोन की सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट होगा। तो आप ये वीडियो को एंड तक देखिए और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा के सभी नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए आने वाले सभी वीडियो को मिस ना करने के लिए। तो दोस्तों, आप लोग तो जानते हैं कि सैमसंग स्मार्टफोन की डिस्प्ले कितनी कमाल की होती है, क्योंकि ये फ़ोन पे आपको 6.5 इंच का full H D plus super AMOLED display panel दिया जाएगा, जो 120 हर्ट्ज पैनल के साथ में आता है और यहाँ पे आपको थाउजेंड नीट्स ब्राइटनेस भी देखने को मिलेगा। तो डेफिनेटली डिस्प्ले काफ़ी कमाल का होगा और आपको इसकी डिस्प्ले में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा और आप यहाँ पे काफ़ी कमाल का ब्राइट डिस्प्ले देख पाएंगे जो सैमसंग स्मार्टफोन का यूएसपी होता है। आप अगर फ़ोन की कैमरे की बात करें तो ये सैमसंग गैलेक्सी P5 series पे आपको 108 मेगापिक्सल कैमरा सेंसर दिया जाएगा, जो क्वाड कैमरा सेटअप के साथ में होगा और यहाँ पे आपको और भी तीन डिफरेंट कैमरा सेंसर प्लेस किया जाएगा। और यहाँ पे सामने की तरफ आप अगर सेल्फी कैमरे की बात करें तो ये फ़ोन पे 40 मेगापिक्सल का ह्यूज सेल्फी कैमरे भी दिया जाएगा, जहाँ पे आपको 4K video recording का ऑप्शन तो मिलेगा ही, साथ ही में आपको बेस्ट पॉसिबल एआई के साथ में फोटो क्वालिटी मिलेगा। तो आप अगर सोशल मीडिया साइट पे बहुत ज़्यादा रील्स या फिर वीडियोस बनाते हैं तो ये जो स्मार्टफोन है इसकी सेल्फी कैमरा आपको best quality video and image output देने में काफ़ी मदद करेगा। दोस्तों, ये फ़ोन पे सैमसंग एफ सीरीज की तरह 7000 मिली एम्पियर की बैटरी इस्तेमाल करेगा, जो 30 वाट फास्ट चार्जर के साथ में आएगा और ये चार्जर बॉक्स के अंदर ही देखने को मिलेगा। दोस्तों, नॉर्मली 7000 मिली एम्पियर बैटरी से आराम से आप एक दिन या दो दिन बैटरी बैकअप पाएंगे। अगर आप ज़्यादा हेवी यूज़ करते हैं तो आपको एक दिन की बैटरी बैकअप तो कंफर्म मिलेगा, लेकिन ये फ़ोन पे जो फास्ट चार्जर सिस्टम है उससे आप फ़ोन को और भी क्विकली चार्ज कर पाएंगे और आप इसे फ़ोन को एक बार चार्ज करके लॉन्ग टर्म के लिए इस्तेमाल भी कर पाएंगे। आप अगर फ़ोन की ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो ये फ़ोन लेटेस्ट एंड्रॉयड 12.0 ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर रन करेगा और यहाँ पे सैमसंग का वन you आई 4.1 की सपोर्ट भी मिलेगा, जो लेटेस्ट वन you आई है और ये काफ़ी बेहतर तरीके से ऑप्टिमाइज भी माना जाता है। सॉफ्टवेयर में आपको काफ़ी powerful and latest operating system मिलेगा, जहां पे आप सभी तरीके का चीज़ें इस्तेमाल कर पाएंगे लेटेस्ट सॉफ्टवेयर के साथ में और आपको यहां पे काफ़ी कमाल का स्मूथ यूजर इंटरफेस भी देखने को मिलेगा। फ़ोन की रैम और इंटरनल स्टोरेज की बात किया जाए तो यहाँ पे इसकी जो सिक्स जी बी है बेस वेरिएंट के साथ में sixty four G B and six G B के साथ में one twenty eight G B storage option भी मिलेगा और यहाँ पे आपको एट जी बी के साथ में one twenty eight G B and eight G B के साथ में two fifty सिक्स जी बी का स्टोरेज ऑप्शन भी मिलेगा। तो ओवरऑल देखा जाए ये फ़ोन जो है मिड रेंज सेगमेंट पे सबसे पावरफुल स्मार्टफोन में से एक होने वाला है। तो आप इस स्मार्टफोन के बाद जरूर चेकआउट कीजिए। आप अगर ज़्यादा प्रीमियम स्मार्टफोन नहीं लेना चाहते हो और आप अगर फ्लैगशिप किलर स्मार्टफोन ज़्यादा पसंद करते हो तो ये सीरीज आपके लिए काफ़ी बेहतर होगा।
तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि इसके बारे में जो भी नया अपडेट आएगा और जो भी नया न्यूज़ आएगा वो आपको मैं सबसे पहले इन्फॉर्म कर पाऊँ, ताकि आप इस डिवाइस के बारे में सभी रिपोर्ट और सभी न्यूज़ सबसे पहले जान सके। So let me know your thought on this and I will see you guys tomorrow. Peace out.